हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Sandeep beginner में। उम्मीद करता हूँ आप सभी भाई बहनों की अच्छे तरीके से तैयारी चल रही होगी आने वाली यूपी पुलिस की नई भर्ती की। देखिए, आपके Documents को लेकर के कुछ डाउट थे कि Documents हमें कब बनवाने पड़ेंगे, हमारे इतने पुराने हैं, इतने नए हैं, क्या हम टेंथ से ये जो भर्ती देख सकते हैं, क्या हम किस किस तरीके से, यानी कि अपने Documents के ऊपर हम बात करेंगे। और ये जो हम बात कर रहे हैं ये आपकी आने वाली न्यू वैकेंसी जो 2023 में अब आने वाली है उसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी क्वालिफिकेशन की। ऐसा होता है कि कुछ भाई बहन मेरे पास कमेंट करके पूछते हैं कि क्या हम ये वैकेंसी, ये जो आएगी पुलिस की कांस्टेबल की, क्या हम इसको टेंथ से देख सकते हैं? तो दोस्तों, इसमें टेंथ नहीं चाहिए, इसमें ओनली ट्वेल्थ चाहिए होता है। ठीक है, आपके पास इसमें ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। ठीक है, और ट्वेल्थ में भी मैं आपको बता दूं कि इसमें कुछ भी परसेंटेज का ऐसा क्राइटेरिया नहीं है कि इतने प्रतिशत होना चाहिए, अस्सी परसेंटेज हो या सिक्सटी हो या सेवेंटी हो, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें केवल पास होना चाहिए। ठीक है, आपके पास केवल पास की मार्कशीट होनी चाहिए, ओनली ट्वेल्थ की। ठीक है, तो ये तो रही आपकी बात। अब हम बात करते हैं आगे के Documents की क्या क्या चाहिए। और ये जो सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये उस टाइम चाहिए जब आपकी वैकेंसी आ जाए। ठीक है, उसके बाद आता है आपका फ़ोटो। देखिए, फ़ोटो आपको लेटेस्ट चाहिए होते हैं उसमें, जैसे आपको फॉर्म भरेंगे तो उसमें फ़ोटो लेटेस्ट चाहिए होते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास फ़ोटो रखें तीन चार साल पहले, उस टाइम पे तो हम ऐसे थे कि जैसे लग रहा था जैसे हम कुछ खाते पीते नहीं हैं, और तब से हमने दबा के चालू कर दिए मोमोज, पिज्ज़ा, बर्गर, अब हो गए मोमोज बर्गर की जैसे ही। तो ऐसा नहीं कि पहले तो थे आप चील के जैसे बिल्कुल, अब उसमें पहचान में भी नहीं आ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, फ़ोटो आपके लेटेस्ट होनी चाहिए। ठीक है, फ़ोटो आपके लेटेस्ट होनी चाहिए जब आपका फॉर्म फिल किया जाए उस टाइम पे। उसके बाद आता है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। सबसे ज़्यादा जो Documents में पूछे जाने वाली चीज़ है यही है कि कास्ट सर्टिफिकेट। ठीक है, अब इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। ठीक है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। देखिए, सबसे पहले मैं बात करूं एससी और एसटी के लिए, इनके अगर Documents पुराने हैं, एससी और एसटी के लिए अगर Documents पुराने हैं तो इनके चल भी जाते हैं। देखिए, मैं पहले तो आपको ओवरऑल सबकी बात बता दूं, आपको मैं एक सलाह देना चाहता हूं, आपका छोटा बड़ा भाई कुछ भी समझ लेना उसके नाते कि आप ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस किसी भी कैटेगरी से हो, मैं आपसे एक ही सलाह दूंगा कि आप सभी न्यू Documents बनवा लीजिए। ठीक है, आप सभी न्यू Documents बनवा लीजिए, क्योंकि सौ पचास, सौ दो सौ रुपये में कुछ नहीं होता। आपके एक बार मतलब दिमाग से कीड़ा ही निकल जाएगा कि हमारे चलेंगे नहीं चलेंगे, इस डेट के हैं उस डेट के हैं। अगर आपने न्यू Documents बनवा लिए तो आपके पास कोई दिमाग में झंझट ही नहीं रहेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि एस सी एस टी के फिर भी चल जाते हैं आपके, अगर थोड़े बहुत पुराने हैं कोई दिक्कत नहीं, चल जाते हैं। अब बात आती है ओ बी सी की।
तो देखिए ओबीसी का आपको नया बनवाना पड़ेगा, ठीक है, ओबीसी का आपको नया बनवाना पड़ेगा। और ईडब्ल्यूएस में कहाँ कंफ्यूज होती है, ईडब्ल्यूएस में जैसे आपको पता है एक तो सेंटर का बनता है, एक बनता है स्टेट का। अब इस चीज़ की पहचान कैसे होती है, जो सेंटर का होता है वो बाइलिंगुअल होता है, यानी कि English और Hindi दोनों में होता है, लेकिन जो स्टेट का होगा वो होगा सिर्फ Hindi में, ठीक है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप स्टेट का बनवाइए, ठीक है, आप स्टेट का बनवाइए, ठीक है। और ओबीसी भी आप नया बनवा लेना। कुल मिलाकर के मैं बार बार कह रहा हूँ, ये सारी बातें आपके लिए, मैं आपकी जानकारी के लिए समझा रहा हूँ कि एस सी एस टी के पुराने चल जाते हैं, इसका आप ऐसे बनवा लीजिए, इसका आप ऐसे बनवा लीजिए, लेकिन मेरी बात मानिए, आप किसी भी कैटेगरी से हो, क्यों झंझट में पड़ रहे हो बार बार, क्यों भले ही कमेंट करके भले ही परेशान मत होइए, आप सीधा नया डॉक्यूमेंट बनवा लीजिए। मैंने खुद अपनी वैकेंसी की बता रहा हूँ, मेरी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुई थी उस टाइम पर मेरे सामने कई, मतलब दो या तीन का तो मुझे अभी भी ध्यान है, जिस दिन मेरी थी वो आगे पीछे जिस दिन चली थी उनकी पता नहीं उस दिन कितने निकाले होंगे। अपनी मैं बता रहा हूँ, जिस दिन मेरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुई थी उस दिन तीन लड़के निकाले गए थे, इसी वजह से, Documents की वजह से। क्योंकि ऐसा होता है अगर हम रनिंग में फेल हो रहे हैं, अपने टेस्ट में फेल हो रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें दिखती हैं कि चलो ठीक है इसमें चल जाता है, हम पर रनिंग नहीं हुई या हमारे टेस्ट में कुछ नंबर कम पड़ गए पेपर में। लेकिन जब हम किसी डॉक्यूमेंट्स की वजह से निकलते हैं ना तो मन इतना दुखी होता है और अंदर ही अंदर हम अपने आप को कोसने लगते हैं, बाहर तो किसी से कहते नहीं कि यार ये कमी तो हमारी है, अगर इस काम को तो हम कर सकते थे ना, ये तो हमारे हाथ में है, अगर हम Documents में निकल रहे हैं तो। तो इस वजह से मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप सभी Documents नए बनवा लेना, ठीक है। और ये जो भी Documents चाहिए होते हैं ना, मैं सारे बता रहा हूँ, जब आप फॉर्म फिलअप करते हो उस टाइम के पहले के बने होने चाहिए, यानी कि जो आपकी लास्ट डेट होती है जब आपके फॉर्म आएंगे, ऐसा नहीं कि फॉर्म आ जाए उसके बाद बनवाने आपको, उससे पहले ही। अब आपके वैकेंसी महीने, दो महीने, चार महीनों कभी भी आए, लेकिन अगर आप अब इनको बनवा लेंगे तो आपके चल जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं किसी भी तरीके से, ठीक है। तो ये तो रही आपकी डॉक्यूमेंट की बात। अब आती है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, यानी कि मूल निवास की। देखिए मूल निवास की क्या है कि अगर आप यूपी के रहने वाले हैं तो आपको बिल्कुल कंपलसरी ही है मूल निवास बनवाना, लेकिन जो अदर स्टेट वाले हैं उनके लिए मैं एक सलाह देता हूं कि वो भी बनवा लेना, क्योंकि जो जेल वार्डर वाली वैकेंसी आपको पता है जो पिछली हुई थी ना, जेल वार्डर वाली, ठीक है, उसमें कुछ लड़कों ने बनवाए नहीं थे कि हमसे नहीं मांगे जाएंगे शायद, लेकिन उनसे भी वहाँ मांग लिए थे तो फिर दिक्कत होती है। इसलिए आप भी मूल निवास बनवा लेना, चाहे आप यूपी से हो या अदर स्टेट से हो, ठीक है। तो ये तो रही इसकी बात। अब ये जो सबसे ज़रूरी बात आती है एक लास्ट में कि ये जो वैकेंसी है भर्ती सिर्फ यूपी वालों के लिए होगी, ठीक है। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। उससे पहले देखिए मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि अगर आप UP Police Constable की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए अगर हम बेस्ट बुक की बात करें तो आप चक्षु प्रकाशन की बुक ले सकते हैं। इसमें आपको पीवाईक्यू भी मिल जाएंगे और PRACTICE SET भी मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको अपनी तैयारी और बेहतर और मजबूत करनी है तो इनके PRACTICE SET भी आते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। तो ये सभी बुक आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से मिल जाती हैं। अगर आपको ये ऑनलाइन चाहिए तो इसकी लिंक मैंने DESCRIPTION में दे दिया, वहाँ से ले लीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके ऊपर।
देखिए, कुछ भाई बहन मुझसे कमेंट करके पूछते हैं कि भैया हम राजस्थान से हैं, क्या हम यूपी पुलिस की जो न्यू वैकेंसी आने वाली है उसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं? भैया हम हरियाणा से हैं, क्या हम इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं? भैया हम बिहार से हैं, हम राजस्थान से हैं, हम झारखंड से हैं, हम बंगाल से हैं। तो देखिए, मेरे सभी भाई बहनों को मैं बताना चाहता हूँ, ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। ये वैकेंसी ऑल इंडिया, ठीक है, आप कहीं के भी हो, किसी भी स्टेट के हो, आप इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ यूपी के लिए है। यूपी एक ऐसा राज्य है जिसमें आप अपनी किसी भी राज्य के हो, यहाँ पर आप अपनी प्रतिभा दिखा सकते हो। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो हरियाणा पुलिस की वैकेंसी है, राजस्थान पुलिस की वैकेंसी है, अगर कोई यूपी वाला भाई बहन वहाँ फॉर्म भरने की सोचे कि हम वहाँ फॉर्म फिल कर दें, तो आप फॉर्म तो वहाँ भर सकते हैं, लेकिन जब उसका आप सिलेबस देखेंगे ना, तो उसमें उस स्टेट की जीके ही इतनी दे दी जाती है सिलेबस में कि आप एक बार ये सोचेंगे यार नहीं भरें तो ही ठीक रहेगा। हालांकि कुछ ऐसे अपवाद एक दो सिलेक्शन ऐसे हो भी जाते हैं जो वहाँ भी लग जाते हैं, लेकिन फिर भी यूपी एक ऐसा राज्य है जिसमें आपके अगर उत्तर प्रदेश की जो जीके की बात करें यहाँ, तो मुश्किल से चार पाँच प्रश्न ही आपको देखने को मिलेंगे, चार छः एक दो ऊपर नीचे कभी कभार हो जाता है, बस इतना ही नहीं, बाकी टोटली इंडिया जीके लेवल का इसमें प्रश्न आते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी राज्य के हो इसमें यहाँ फॉर्म फिल कर सकते हो। ये आपकी Documents की लिस्ट है। अगर गलती से भूलवश आपसे मैंने जो भी बताया है उसमें मैं कुछ भूल गया हूँ या, या कुछ गलती से मुझसे कुछ रह गया हो, तो आप बेझिझक कमेंट करके वहाँ मुझसे पूछ लेना, या कुछ भी और बात होगी तो मैं आपको दोबारा बता दूंगा। अब फिलहाल बस आप इतने Documents तैयार करवा लीजिए। ये सारी जानकारी थी आप सभी के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।